सूरतना मुसलिम ट्रस्ट जमील उल्मा ना अध्यक्स अर्सद एहमद मीर अने साइद रुकुनु बापु द्वारा सूरतना कमीशनर अने कलेक्टर ने आवेदन पत्र देवा मा आवियू आविदन पत्र मा गत पांच चुलाई सुक्रो वाना रोज निकरेली मौन रेली मा पोलिस अने रेली वच्चे जे घंसर बन्यू तेना मते दुखत घटना बतावा मा आवी छे पोलिस द्वारा जे धर पकड़नों दोर सरू थेयो छे तेमा निर्दोस नागरिकोंने पकड़वा मा नो आवे तेवी विननती करवा मा आवी छे जेती मान सरवन जरवाई रहे और लगूमती समाजनमा विश्वासनी भावना जरवाई रहे तेवी विननती करवा मा आवी छे हमारे शेहर के लिए अमान, सुकून और चेन लेकिया है इसके लिए हमने हमारा आवे दंजिया है और इन्हों नहीं को यकीन दिला है कि इसा आप कोशिन होगा हम पुरी कोशिश करेंगे कि दोनों कौम के अंदर मुहबत और इसके पाक है कमीशनर सर ने आपको कया बैंने को विए आप जब आप ओढया है। म आप हम पूले को आप हमसे करना है उन्हों करने कुछ तुरे ह्हार स्ध रह Nice, अंते हर कौम के लोगोगों को बेसे करो है कि इसके नहीं उड़ा है कोई भुँआफे, मधे द्огन, को आ आप सब्से है, ही है मज़ा जीने में है क्योंकि अभी हमारे माहौल हमारे शहर का माहौल सब बेढ़ चुके और हर गरीब बुर्बा फिर रहे हैं तो आप यह मेरबा नहीं करें हर कौम से मेरी अपील है कि इत्तिफात और इत्तिफात प्राइब कुछ इसा नहीं लगता सर के राजकारन हो र आने वाले वक्त में इद आ रहे हैं नौरात्री आ रहे हैं बच्चों के अलूना सुरू हो रहे हर इंदू-मुसल्मान के तेवार सुरू है हम यह चाहते है कि चेहर के अंदर अमन और चैन्ज है हो और हमारा भाईचारा कि गंगार जमनी के जिब जिदा रहे और बरकरार ह आपरो नाम है अर्शक्त अहमत इद्रू कादिर मीर जम्यत उलमा हिन सूरत की जानिव से आज हम यहां को आवेजन पत्र देने के लिए और इसमें को कहा गया कि जो बेगुना नीजोस्त हमारे नौजवान साथी है उनको हर्गीस नपकड़ा जाए रात के वक्त में जब सब लोग सोय हुए होते हैं बड़ी साधात के अंदर एक टीम आती है और नीन में सोय हुए को उठा कर उनको गिरिफ्तार करके ले जाती है जिसकी वज़ा से पूरे शहर के अंदर एक खौफ का माहूल है तो खौफ का माहूल दूर करना है और ऐसी को जैसे बेगुना और बेकुसूर लोग पकड़े जाए यही पेगाम लेकर हम कलेक्टर साभ के पास आए दें अभी कमिशनर साभ से भी मुलाकात की उन्होंने हमको बहुत इत्मिनान दिलाया और उन्होंने कहा कि ऑन लिदी में कह चुगा हो लेकिन फिर भी हम इसके मुताल आए तो आप हमको बतलाए तो हम खुद उसको छोड़ देंगे दोनों घम्मेदारों ने जम्यत के पेगाम को सुना और इत्मिनान दिलाश हमको जवाब दिया